नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और मैं हूं आपके साथ मनीष कुमार सैनी। हरियाणा में 5 अक्टूबर को वोटिंग होगी और ऐसे में हरियाणा में वोटिंग से पहले चुनावी माहौल बनता हुआ देखा जा रहा है और ऐसे में सभी राजनीतिक पार्टियां कहीं ना कहीं हरियाणा में चुनाव में जीतने के लिए तमाम कोशिशें करती हुई नजर आ रही हैं। और ऐसे में इस बीच RLD चीफ Jayant Chaudhary का बयान सामने आ जाता है और वो बयान होता है VINESH PHOGAT पर। VINESH PHOGAT के समर्थन में उतरते हुए यहाँ पर Jayant Chaudhary दिखाई देते हैं और उनके लिए काफ़ी यहाँ पर प्रशंसा करते हुए दिखाई देते हैं। साथ ही जिस तरह से हरियाणा में चुनाव को लेकर मुद्दा, VINESH PHOGAT को लेकर जिस तरह से मुद्दा बनता हुआ नजर आया, कांग्रेस में जब वो शामिल हुई तो भारतीय जनता पार्टी कहीं ना कहीं कांग्रेस को लेकर तमाम बयानबाजियां करती हुई नजर आई। और ऐसे में देखा गया जिस तरह से uttar pradesh में बृजभूषण शरण सिंह पर महिला पहलवानों के साथ जो यौन शोषण के मामले निकलकर सामने आए, उसमें कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी घिरती हुई नजर आई। और उसके बाद कांग्रेस में VINESH PHOGAT के शामिल होने के बाद किस तरह से मामला गर्माता हुआ नजर आया और उस पर कहीं ना कहीं राजनीतिक तेज होती हुई नजर आई। और ऐसे में अब हरियाणा में चुनाव है तो हरियाणा में चुनाव के बाद Jayant Chaudhary की VINESH PHOGAT की तारीफ करने पर क्या कुछ यहाँ पर प्रभाव पड़ता हुआ नजर आएगा, इस पर तमाम चर्चा जारी रहेगी। हमारे साथ हमारे वरिष्ठ सहयोगी अमन सर मौजूद हैं। सर, किस तरीके से देखते हैं इस स्थिति को, Jayant Chaudhary का VINESH PHOGAT की तारीफ करना और खाली VINESH PHOGAT की तारीफ करना ही नहीं, यहाँ पर तमाम ऐसे मुद्दे निकल कर आए हैं कि जब यहाँ पर सीएम योगी ने कांवड़ यात्रा को लेकर बयान दिया था तो उस पर भी Jayant Chaudhary उन, उनके खिलाफ उतरते हुए नजर आए, आरक्षण के मुद्दे पर उतरते हुए आए। तो क्या लगता है, क्या वाकई यहाँ पर यह बयान कहीं ना कहीं कांग्रेस को एक समर्थन देता हुआ नजर आ रहा है और भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलें बढ़ा रहे हैं Jayant Chaudhary?
देखिए मनीष, अगर हम Jayant Chaudhary की बात करें, चूंकि वो एनडीए का हिस्सा हैं, इस समय बीजेपी का साथ देते हुए नजर आते हैं, पश्चिम में काफ़ी बड़े नेता माने जाते हैं uttar pradesh में, लेकिन जिस तरह से अगर आपने सही कहा शुरुआत जिस तरह से आपने कही कि जिस तरह से उनका अंदाज दिखाई पड़ता है वो लगता नहीं है कि बहुत लंबे समय तक एनडीए का हिस्सा बने रहेंगे।
जी।
आपको याद होना चाहिए कि जब कांवड़ यात्रा शुरू हुई, तमाम तरह से योगी जी ने नेम प्लेट का बात लेकर आए, तमाम तरह से ये तक कहा गया मुस्लिमों से कोई सामान मत खरीदिए, इस तरह की तमाम सारी बातें होती हुई नजर आई।
जी। जी।
लेकिन यहाँ पर Jayant Chaudhary का अगर आप स्टैंड देखें, आपने भी वो उनका जो बयान था सुना होगा, हमारे दर्शकों ने भी सुना होगा, ये कहते हुए नजर आए कि भाई हम तो हिंदू मुस्लिम को मानते ही नहीं, हम तो इंसानियत को मानते हैं, और नाम लिखने की बात आती है तो क्या नाम अपने कुर्ते पे लिख लें अब क्या?
जी। जी।
यानी कि एक तरीके से सीधे तौर पर उन्होंने सीएम योगी के इस नियम का या इस जो भी उन्होंने आदेश दिया था उसका खुलेआम तौर पर उसकी मुखालफत की, उसके खिलाफ कह सकते हैं बयानबाजी की, और यहाँ तक कहा कि सरकार से कई बार गलतियां हो जाती हैं, इस तरह का फैसला योगी सरकार को वापस लेना चाहिए।
जी।
नंबर एक बात। नंबर दो बात, आपने देखा होगा कि uttar pradesh में उपचुनाव की बात आती है और यहाँ पर बीजेपी की तरफ से जो खबरें आती हैं ये आती हैं कि भाई एक सीट दस में से दी जाएगी, वो भी Jayant Chaudhary को, मीरापुर की सीट बिजनौर से, और यहाँ पर Jayant Chaudhary कहते हैं कि भाई कम से कम तीन सीटें हमें दीजिए।
जी। जी।
तो आप ये देखिए कि आपस में जो टसल है वो बढ़ता हुआ दिखाई पड़ रहा है, आपस में जो एक तकरार है वो यहाँ पर कह सकते हैं बढ़ती हुई नजर आती है।
जी।
तो जो तालमेल अब तक दिखाई पड़ता था Jayant Chaudhary और कह सकते हैं कि एनडीए के बीच में या बीजेपी के बीच में, वो नजर नहीं आता। अब एक और इसमें बात जोड़ दी आप, नंबर तीसरी बात की जब हरियाणा में चुनाव अनाउंस होते हैं और जब धीरे-धीरे वहाँ का माहौल बनना शुरू होता है, तब ये भी बात निकल कर सामने आती है कि भाई Jayant Chaudhary की पार्टी को भी एक तरीके से हरियाणा में बीजेपी दो से तीन सीटें देगी।
जी।
लेकिन जैसे जैसे चुनाव का माहौल आगे बढ़ा, जिस तरह से प्रत्याशियों के नाम का अनाउंसमेंट हुआ, उसमें Jayant Chaudhary की पार्टी RLD बहुत पीछे रह गई, कहीं भी उसका नाम निकल कर सामने नहीं आया।
जी।
अब जबकि लगभग रण सज चुका है, नाम फाइनल हो चुके हैं, बारह तारीख गुजर चुकी है जो आ, कह सकते हैं कि नॉमिनेशन की आखिरी तारीख थी। अब यहाँ से Jayant Chaudhary ने जिस तरह की बात कही है जो मनीष, वो बात क्या कही उन्होंने, उन्होंने VINEsh PHOGAT का समर्थन किया है।
जी।
वो VINEsh PHOGAT जिनका कुछ दिनों पहले ब्रजभूषण ने क्या कुछ नहीं कहा कि भाई सारी राजनीति खुल गई, सारा कुछ जो उनका जो अंदर में था वो बाहर निकल आया, वो राजनीति में करना चाहते थे, कांग्रेस की ये पूरी साजिश थी आंदोलन की।
जी। जी। जी।
और इन सब के बीच जहां बीजेपी कहीं ना कहीं VINEsh PHOGAT को घेर रही है, वहीं Jayant Chaudhary उनका समर्थन करते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। आप ये मानकर चलिए यहाँ से जो बीजेपी के साथ में उनके जो तालमेल है यहाँ से बिगड़ता हुआ भी नजर आ सकता है, क्योंकि चुनावों के ऐन वक्त पहले अगर जुलाना से उत्तर प्रत्याशी कांग्रेस की अगर VINEsh PHOGAT के पक्ष में अगर एनडीए कुनबे का कोई आ, कह सकते नेता इस तरह की बयानबाजी करेगा तो मुझे नहीं लगता बीजेपी इसको कहीं ना कहीं सहन करने की स्थिति में होगी। और यहाँ पर हो सकता है कि यहाँ पर Jayant Chaudhary को भी कोई बड़ा अल्टीमेटम मिलता हुआ नजर आए।
जी बिल्कुल, तो अब ऐसे में यहाँ पर जिस तरह से Jayant Chaudhary यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की खिलाफत करते हुए नजर आ रहे हैं, तो हो सकता है कि उसका प्रभाव आने वाले विधानसभा चुनाव जो कि हरियाणा में होने वाले हैं उसमें भी भारतीय जनता पार्टी को नुकसान यहाँ पर उठाना पड़े और ऐसे में काफ़ी खामियाजा यहाँ पर झेलना पड़े, क्योंकि देखा गया जिस तरह से लोकसभा चुनाव को लेकर तमाम रणनीति यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी तैयार करती हुई नजर आई, चार सौ पार का दावा करते करते भारतीय जनता पार्टी तीन सौ भी यहाँ पर पार नहीं कर पाई और ऐसे में देखा गया किस तरह से भारतीय जनता पार्टी की लोकसभा चुनाव में किरकिरी हुई। अब कहीं ना कहीं जिस तरह से तमाम एनडीए के दल, चाहे Jayant Chaudhary हों, चाहे अनुप्रिया पटेल हों, यहाँ पर तमाम यहाँ पर बड़े चेहरे हैं जो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ uttar pradesh में ही नहीं तमाम राज्यों में माहौल बनाते हुए नजर आ रहे हैं और ऐसे में इस तरह से खिलाफ जो इनके माहौल बनता है वो कहीं ना कहीं आने वाले समय में होने वाले चुनावों में भी उस पर असर पड़ता हुआ नजर आएगा। और ऐसे में अगर यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी पिछड़ती हुई नजर आती है हरियाणा में तो बेशक यहाँ पर Jayant Chaudhary की एक तरीके से जीत देखी जाएगी। तो सर क्या लगता है, क्या वाकई हरियाणा के अंदर जो माहौल इस वक्त बनता हुआ नजर आ रहा है, सीएम नायब सिंह सैनी को एक बार फिर से सीएम बनाने की बात यहां पर नजर आ रही है और ऐसे में तीसरी बार सत्ता में यहां पर भारतीय जनता पार्टी वापसी करने की बात कह रही है, तो क्या कांग्रेस इस तरह से तैयारियां करती हुई नजर आएगी कि हरियाणा में होने वाले विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को इस बार करारी शिकस्त देती हुई नजर आए?
देखिए मनीष, और जाहिर बात है कि बीजेपी की कोशिश ये थी कि भाई किसी भी तरह से तीसरी बार सत्ता को पाया जाए, हरियाणा में अपनी सरकार को एक बार फिर बनाया जाए। लेकिन देखिए स्थिति ज़रा आप गौर करिए कि यहाँ पर नायब सिंह सैनी का समर्थन क्या राव इंद्रजीत करने को तैयार हैं, क्या जो मनोहर खट्टर क्या उनका साथ देने को तैयार है, अनिल विज क्या उनके साथ खड़े होने को तैयार हैं।
जी।
तो ये जो लड़ाई है आपस में बीजेपी के अंदर नजर आती है।
जी।
और देखिए इससे पहले गोपाल कांडा भी बीजेपी के साथ थे, कुछ सीटें मांगते हैं, बीजेपी उनको मना कर देती है।
जी।
तो ऐसे में कई तरह के सवाल उठ के खड़े हो जाते हैं कि बीजेपी की आखिर रणनीति क्या है। आप देखिए जब से प्रत्याशियों के नामों का अनाउंसमेंट हुआ है, सौ से भी ज़्यादा नेताओं ने बीजेपी का साथ छोड़ दिया है। तो ये तमाम तरह से बीजेपी घिरी हुई दिखाई पड़ती है।
जी।
अब ऐसे में अगर Jayant Chaudhary जैसे बड़े नेता अगर खुलेआम तौर पर कांग्रेस का समर्थन करेंगे, क्योंकि VINEsh PHOGAT का समर्थन करने का मतलब है कांग्रेस पार्टी का ही समर्थन करना।
जी।
आपने जिक्र किया था कि भाई बीजेपी के तमाम सारे जो सहयोगी दल हैं वो कहीं ना कहीं बीजेपी के खिलाफ दिखाई पड़ते हैं।
जी।
आप देखिए, चाहे अनुप्रिया की बात करिए, चाहे राजभर की बात करिए, संजय निषाद की बात करिए, Jayant Chaudhary की बात करिए, राजा भैया की बात करिए, अगर बिहार आप पहुंच जाते हैं तो वहां पर चिराग पासवान कहीं ना कहीं आंखें दिखाते हुए नजर आते हैं, उपेंद्र कुशवाहा आंखें दिखाते हुए नजर आते हैं।
जी।
तो ये तमाम तरह की चीज़ें जो ये बताती है कि बीजेपी जिस ताकत के साथ में दो हज़ार चौबीस से पहले तक थी, अब वो ताकत कहीं ना कहीं कमज़ोर होती हुई दिखाई पड़ रही है। और यही बात है कि बीजेपी तमाम जो उसके सहयोगी दल हैं उनकी बातों को भी सुनती हुई नजर आती है, यानी बर्दाश्त करती हुई नजर आती है। क्योंकि अगर ये सहयोगी दल बीजेपी से नाराज हो जाते हैं मनीष, तो यह मानकर चलिए कि जो बीजेपी सत्ता में है उसकी सत्ता जाने में टाइम नहीं लगेगा।
जी।
इसीलिए Jayant Chaudhary ने शायद मुंह भर के इतनी बड़ी बात बोल दी है। और सिर्फ यही बात नहीं बल्कि इससे जुड़ी हुई कई बातों को लेकर उन्होंने कहीं ना कहीं बीजेपी को घेरा है और ये तक कहा है कि भाई जो सरकार फैसले ले रही है वो फैसले सही नहीं है, इनको बदला जाना चाहिए।
जी।
आपने देखा कि जब कांवड़ यात्रा थी सीधे तौर पर उन्होंने योगी सरकार के ऊपर आरोप लगाया था कि इस तरह के फैसले को नहीं होना चाहिए और खासकर जो धर्म की राजनीति बीजेपी करती है उससे उन्होंने अपने आप को एकदम से अलग थलग कर लिया था।
जी।
तो आप ये मानकर चलिए कि जो पार्टी की जो विचारधारा है वो उसके साथ चलना चाहती है, बल्कि उसके साथ में अडिग होकर खड़े भी रहना चाहती है। लेकिन बीजेपी की चाहत यह है कि भाई उसकी जो कह सकते हैं विचारधारा, उसके साथ में तमाम जो उनके साथ में दल हैं वो आए, लेकिन ये दल अब वो वैसे नहीं है जो बीजेपी की हाँ में मिलाते हुए नजर आए, क्योंकि अब उनको पता है कि बीजेपी के पास भी पावर पूरी नहीं है, बहुमत पूरा नहीं है, इसीलिए तमाम नेता जो हैं बीजेपी के खिलाफ जाकर बयानबाजी करते हुए नजर आते हैं।
जी बिल्कुल, तब ऐसे में भारतीय जनता पार्टी के पास बहुमत ना होना भी कहीं ना कहीं ये यहाँ पर चुनावी माहौल में ये तमाम चीज़ें उत्पन्न करता हुआ नजर आ रहा है कि आने वाले समय में जिस तरह से यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के एनडीए के सहयोगी दल उनके खिलाफ उतरते हुए नजर आ रहे हैं, जिस तरह से सर ने बताया कि यहाँ पर चाहे संजय निषाद हों, अनुप्रिया पटेल हों और Jayant Chaudhary हों, और यहाँ पर तमाम बड़े चेहरे ऐसे हैं जो uttar pradesh की राजनीति में ही नहीं बल्कि बिहार में भी उपेंद्र कुशवाहा को ले लें, यहाँ पर चिराग पासवान को ले लें, और ये तमाम बड़े चेहरे हैं जो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी का खेल आगामी चुनावों में बिगाड़ सकते हैं। और ऐसे में अगर इस तरह की स्थिति उत्पन्न होती है तो वाकई भारतीय जनता पार्टी का सियासी भविष्य खतरे में नजर आ सकता है। फिलहाल आपको इस मुद्दे पर क्या कुछ लगता है, आप अपनी राय हमें कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी देश और दुनिया से जुड़ी तमाम जानकारी के लिए आप देखते रहिए SPN9NEWS।